So hello everyone, I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। सो, आज का टॉपिक हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट आज भी अभी भी कमेंट कर रहे हैं कि सर हम बीएससी एग्रीकल्चर जो है वो हम प्राइवेट कॉलेजेस से कर लें या फिर अभी हम तैयारी कर रहे थे। इसी की इसी से रिलेटेड हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आखिर आपको प्राइवेट कॉलेजेस में एडमिशन लेना है या फिर आपको गवर्नमेंट की प्रिपरेशन करना है, इसके लिए हम लोग आप आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो वीडियो को हम बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। ओके, सो जस्ट वेट एक मिनट। ठीक है, तो सबसे पहले देख लीजिए कि यदि आप प्राइवेट कॉलेजेस में यदि आप एडमिशन लेते हैं तो उसके बेनिफिट्स क्या हैं एंड उसके नुकसान क्या है, सबसे पहले इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। उसके बाद मैं आप लोग को बताऊंगा कि आपको कौन सा ऑप्शन बेटर रहेगा। ओके, तो सबसे पहले फ़ायदे इसके क्या क्या हैं, सबसे पहले ये देख लेते हैं। तो अधिक विकल्प है, जैसे प्राइवेट कॉलेजों की संख्या अधिक होने से आपका अधिक जो विकल्प होता है, ठीक है, अधिक आपको विकल्प मिल जाता है। क्योंकि देखिए इंडिया में बहुत सारे प्राइवेट कॉलेजेस हैं जहाँ से जहाँ पर आपको आसानी से आपको एडमिशन मिल सकता है। ओके, सेकंड है आपको आधुनिक सुविधाएँ भी, जैसे बहुत सारे प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेजेस हैं जहाँ पर बीएससी एग्रीकल्चर किया जाता है, क्या करवाते हैं, वहाँ पर देखा जाए जहाँ वहाँ पर देखा जाए तो वहाँ की जो फैसिलिटी है, फैसिलिटी फैसिलिटी बहुत ही बेहतरीन है वहाँ की। ठीक है, देखा जाए तो बहुत बहुत प्रकार से लैब्स भी तैयार कर दिए गए हैं, साथ ही साथ उनके अपार्टमेंट्स एंड उसके हॉस्टल भी देखा जाए तो बहुत सारे मतलब आपको बेनिफिट्स उसमें आपको मिल जाते हैं। एंड इसके बाद थर्ड देख लेते हैं कि छोटे बैच, जैसे प्राइवेट कॉलेजेस में छोटे बैच होने से आपको व्यक्तिगत ध्यान मिलता है। बिल्कुल देखिए छोटे बैच का मतलब क्या है कि जो प्राइवेट कॉलेजेस में होते हैं ना, उसमें आपको आ, उसमें देखा जाए तो ज़्यादा कंपटीशन नहीं होता। कॉलेज में जो स्टूडेंट्स होते हैं उनकी संख्या ज़्यादा नहीं होती है, लगभग चालीस से पचास लोग वहाँ पर एडमिशन लिए होते हैं। ओके, एंड नेक्स्ट देखते हैं आपका जो है उद्योग जगत के साथ संबंध। देखा जाए तो आप इंडस्ट्री के साथ भी आप रिलेट कर पाओगे, यानी कि यदि आप प्राइवेट कॉलेजेस में आप एडमिशन लेते हैं तो आप क्या है कि बाहर आप पढ़ाई भी कर सकते हैं, साथ ही साथ अपना कुछ काम भी कर सकते हैं, जिससे आपको कुछ पैसा भी आप लोग कमा सकते हैं यदि आप प्राइवेट कॉलेजेस में नाम लेते हैं। क्योंकि अटेंडेंस जो होता है प्राइवेट कॉलेजेस में वो मायने नहीं रखता है, आप कभी भी कॉलेज आए कभी भी ना आए, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। ओके, आई होप आप लोग समझ गए होंगे प्राइवेट कॉलेजेस के फ़ायदे क्या हैं एडमिशन करने के। एंड इसके बाद देख लेते हैं नुकसान क्या है।
देखिए, शुल्क अधिक लगता है, बिल्कुल। प्राइवेट कॉलेजेस में जो फीस स्ट्रक्चर है वहाँ का देखा जाए तो बहुत ही देखा जाए बहुत ही ज़्यादा है। कुछ ऐसा नहीं कर सकता कि सभी कॉलेजेस में, कुछ कुछ कॉलेजेस में बहुत सारा ज़्यादा है। जैसे एल पी यू हो गया, लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी हो गया, ठीक है, स्वार्ट्स हो गया। तो ऐसे सारे जो कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, यहाँ पर देखा जाए तो फीस बहुत ही ज़्यादा है। ओके, मान्यता, मान्यता की मैं बात करूँ तो एक होता है ICAR रिकॉग्नाइज होता है एंड एक होता है सिक्स डीन कमेटी। क्या होता है? एक होता है six dean committee, six dean committee. तो देखा जाए तो जो प्राइवेट कॉलेजेस होते हैं ना, वो ICAR से एफिलिएटेड नहीं होते हैं, जबकि वो UGC से, यानी कि UGC से एफिलिएटेड होते हैं। ओके, अब ध्यान दीजिएगा कि जो कॉलेजेस होते हैं वो ICAR से एफिलिएटेड नहीं होते। यदि ICAR से एफिलिएटेड होते तो वो गवर्नमेंट भी होते, लेकिन देखा जाए तो बहुत सारे कॉलेजेस भी ऐसे हैं जो प्राइवेट में आते हैं बट वो ICAR से एफिलिएटेड है। जैसे आपका हो गया स्वार्ट्स हो गया, ठीक है, स्वार्ट्स जो है ये हमारा प्राइवेट है बट ये ICAR से रिकॉग्नाइज है। एंड इसके बाद तीर्थ नाकर महाविद्यालय हो गया, ठीक है, तीर्थ नांकर महाविद्यालय हो गया, सॉरी यूनिवर्सिटीज हो गया। तो ये सब जो है ना बहुत से देखा जाए तो इसमें बहुत सारा अलग अलग प्रकार से है, ठीक है। तो देखिए अधिकतर जो कॉलेजेस होते हैं, जो प्राइवेट कॉलेजेस होते हैं, वो non ICAR recognised college होते हैं, यानी कि वो UGC से अपलोड होते हैं। ओके, संकाय और शोध देखा जाए तो जो प्राइवेट कॉलेजेस होते हैं ना, वहाँ पर देखा जाए आपको जो संकाय होता है ना, बोलते जो डिपार्टमेंट होता है, डिपार्टमेंट आपका समझ आया, देखा जाए तो डिपार्टमेंट में आपको कमी नज़र आएगी, क्योंकि एग्रीकल्चर का कोई डिपार्टमेंट तैयार नहीं किया जाता है प्राइवेट कॉलेजेस में। मेरे को पता है क्योंकि मैंने खुद बीएससी किया है प्राइवेट कॉलेजेस से, वहाँ पर देखा जाए कि कुछ भी बोले तो उतना सुविधा नहीं होती है देखा जाए प्राइवेट कॉलेजेस में। जो बड़े बड़े कॉलेजेस होते हैं वहाँ पर सुविधाएँ होती है, वो छोटे मोटे जो कॉलेजेस होते हैं वहाँ पर जो सुविधाएँ होती हैं वो नहीं होती हैं। इसके बाद रिसर्च की मैं बात करूँ तो रिसर्च भी जो है ना वो हमारे प्राइवेट कॉलेजेस में देखने को नहीं मिलता है मेरे को। ओके, तो इसलिए बीएससी, यदि आप बीएससी एग्रीकल्चर करना चाह रहे हैं, उससे पहले करने से पहले कुछ सोच लें, जैसे कि कॉलेज की मान्यता क्या है, उसके बाद रैंकिंग क्या है। देखा जाए तो सबसे पहले यदि आप करना भी चाह रहे हैं ना, यदि आप प्राइवेट कॉलेजेस में एडमिशन लेना भी चाह रहे हैं तो आप कुछ सोचिए कि उसकी मान्यता है कि नहीं है, ICAR रिकॉग्नाइज है या नहीं है, UGC अप्रूव्ड है या नहीं है। देखिए भले ही ICAR से रिकॉग्नाइज नहीं हो, लेकिन UGC से अप्रूव्ड होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे कॉलेज ऐसे भी हैं जो UGC से भी अप्रूव्ड नहीं हैं, वो कॉलेज है ही नहीं, समझ लीजिए वो फर्जी मार्कशीट आपको प्रोवाइड करते हैं, तो इससे आपको बचने का है। एंड सेकंड है आपका रैंकिंग। रैंकिंग में मेनली डिपार्टमेंट डिपेंड करता है, क्योंकि देखिए कॉलेज की रैंकिंग क्या है, यूनिवर्सिटी की रैंकिंग क्या है, एन ए प्लस प्लस है, एन ए प्लस प्लस है, क्या है, ठीक है, ए प्लस प्लस है, ठीक है, या फिर ओ प्लस प्लस है, तो आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि जो यूनिवर्सिटी की रैंकिंग होती है ना वो ग्रेड होती है। ओके, संकाय, बुनियादी ढांचा और सुविधाओं का मूल्यांकन। सबसे पहले ये देखिए कि वहाँ पर सुविधाएँ हैं कि नहीं है, ठीक है, वहाँ पर अपॉर्चुनिटी है कि नहीं है, प्लेसमेंट होता है या नहीं होता, ये भी आप लोग को देखना पड़ेगा। ओके, इसके बाद आपको स्कॉलरशिप दिया जाता है कि नहीं दिया जाता है, इसको भी आप ख्याल रख सकते हैं। ओके, इसके बाद आप सबसे पहले यदि आप एडमिशन लेना चाहते हैं प्राइवेट कॉलेज में तो उसके जो बैच जो निकल गया, यानी सीनियर्स लोग जो हैं, जो उसके पहले के जो एडमिशन लिए थे, उन छात्रों से या फिर स्टूडेंट से आप थोड़ा बात करें, क्या है क्या नहीं, आपको आराम से पता लग जाएगा, ठीक है। सो यही था। अब इसके बाद देखा जाए, मैंने आपको वीडियो के पहले में बताया था कि क्या आई सी सॉरी क्या प्राइवेट कॉलेज से एडमिशन लेना अच्छा है या फिर बेकार है। क्या आई आई सी आर जो कॉलेजेस हैं उसमें उसकी तैयारी करना चाहिए गवर्नमेंट एग्जाम की, या फिर क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दी, आपकी फाइनेंसिंग कंडीशन जो है आपकी बेकार है, तो मैं तो आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले लें, क्योंकि देखा जाए प्राइवेट कॉलेज ऐसे भी होते हैं जहाँ पर फीस जो होता है लगभग सात से आठ हज़ार के आसपास पर सेमेस्टर के हिसाब से फीस आ जाता है। ओके, पर सेमेस्टर के हिसाब से आपका फीस आ जाता है। और बहुत सारे कॉलेजेस ऐसे भी हैं, बहुत सारे कॉलेजेस जो हैं वो ऐसे भी हैं जहाँ पर जो फीस होता है लगभग बीस हज़ार पर सेमेस्टर तो लग जाता है। तो यहाँ पर आपको एडमिशन नहीं लेना है, ठीक है। कम आ, कम फीस वाला हो एंड देखा जाए तो वो UGC से अपलोड हो, ये भी थोड़ा ध्यान दीजिए, ठीक है, UGC से अपलोड होना चाहिए। ओके, तो आप एडमिशन ले लेते हैं, ले लीजिए, ठीक है। यदि आप, आप समझ लीजिए कि आप आ, किसी आ, देखा जाए तो आप पैसे वाले घराने से आते हैं, यदि आप आते हैं, ठीक है, यदि आपके पास कुछ पैसा है, आप मिडिल क्लास फैमिली से ऊपर के थोड़ा बिलोंग करते हैं, तो मैं आपको यही बोलूँगा कि आप थोड़ा तैयारी कीजिए, ठीक है। लगभग चालीस पचास हज़ार रुपये देकर आप थोड़ा आप कहीं से तैयारी कीजिए, ठीक है। उसके बाद एक साल तैयारी करने के बाद उसके बाद आप एडमिशन, आप सॉरी एडमिशन करो, आप ICAR की तैयारी करके ICAR का एग्ज़ाम दें, ठीक है। ICAR या फिर CUET का एग्ज़ाम दें। आजकल देखा जाए तो ICAR के स्थान पर CUET का ही पेपर हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे जो कॉलेजेस है वो CUET से अपलिट हो गए हैं। ओके, तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, और नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक आपको किस टॉपिक के ऊपर चाहिए आप तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद।